Hello everyone, welcome to Happy Home. Please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon. आज के वीडियो में हम देखेंगे Toddler यानी कि एक से तीन साल के बीच में जो बच्चे होते हैं उनको Independence Day के fancy dress के लिए कैसे रेडी करना है। तो आज मैं अपने डॉटर को बना रही हूँ Jhansi ki Rani Laxmi Bai. Toddlers को fancy dress के लिए रेडी करने के लिए बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत पड़ता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे उसका मेकअप, उसका यूज्ड मटेरियल्स, उसका होममेड अस्त्र शस्त्र एंड उसका Dialogue Delivery कैसे सिखाया। डायलॉग्स एटलीस्ट दो तीन दिन पहले सिखाना स्टार्ट करें।
मैं Jhansi ki Rani हूँ, मैं Jhansi ki Rani हूँ, मैं Jhansi ki Rani हूँ।
मैं अपनी झांसी किसी को नहीं दूंगी।
किसी को नहीं दूंगी।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे इसका शील्ड एंड तलवार बनाना है। तो हमको एक रेक्टेंगल और एक स्क्वायर, दो cardboard लगेंगे। स्क्वायर वाला शीट में हमको एक सर्कल ड्रॉ करना है एंड उसको उसके बाद कट करना है। इससे हम शील्ड बनाने वाले हैं। अभी इसको ब्लैक कलर के पेपर कट करके दोनों तरफ से लेयरिंग करेंगे। तो इसके लिए हमको दो सर्कल लगने वाले हैं ब्लैक कलर के, जो दोनों साइड में हम इसको रैप करेंगे, एक छोटा और एक बड़ा। पहले बड़ा सर्कल को लेंगे, साइड से थोड़ा-थोड़ा कट करेंगे एंड फेविकॉल लगा के उसको अच्छे से पेस्ट करेंगे। एंड उसके पहले हमको इस cardboard के नीचे फेविकॉल लगा के इस पेपर के ऊपर पहले पेस्ट कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको उसके ऊपर पेस्ट करें। उसके बाद हमको साइड से पेपर कट करके चिपकाते जाना है। अभी दूसरे साइड से जो छोटा सर्कल था उसको भी यहाँ पे लगा देंगे। नेक्स्ट अभी इसका हैंडल बनाना है। उसके लिए हम दो पीस ऐसे cardboard के कट करेंगे पतले पतले और उसमें फेविकॉल लगा के उसको जोड़ लेंगे ताकि वो थोड़ा सा थिक हो जाए और पकड़ने में इजी रहे। एंड जब ये अच्छे से चिपक जाए तो इसको तीन हिस्सों में फोल्ड करेंगे। तो बीच वाला फोल्ड को छोड़ के जो लेफ्ट एंड राइट साइड का दो हिस्सा होंगे उसको अगेन हम दो दो हिस्सों में फोल्ड करेंगे। इसको अच्छे से प्रेस कर लेना है ताकि ये जब शील्ड में हम इसको लगाएं तो ये अच्छे से पकड़ बन पाए। ये हमारा शील्ड का हैंडल बन के रेडी हो गया। इसको थोड़ा और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम ऊपर से भी थोड़ा सा सेलो टेप लगा सकते हैं। चलिए देखते हैं तलवार कैसे बनाना है। उसके लिए हम जो रेक्टेंगुलर cardboard शीट था उसको लेंगे एंड उसको स्केल यूज़ करके पहले मार्किंग कर लेंगे एंड then उसके बाद उसकी कटिंग कर देंगे ये शेप में। देखिए उसके बाद हमने सिल्वर शीट लिया है, पेपर शीट, उसको तलवार के ऊपर रैप करेंगे। तो बोथ साइड से थोड़ा-थोड़ा पेपर छोड़ के हम कटिंग करेंगे एंड फिर उसको फेविकॉल के मदद से हम पेस्ट करेंगे। टॉप साइड में हम ऐसे ट्रायंगल बनाने का कोशिश करेंगे, पॉइंटेड।
उसके हैंडल को आप कोई भी कलर का बना सकते हो, जैसे silver colour, golden colour, black colour etcetera. मैंने गोल्डन कलर का शीट लिया है, तो पहले हैंडल के साइज़ के अकॉर्डिंग एक स्क्वायर शेप में इसको कटिंग कर लेंगे एंड फिर चारों तरफ से इसको पेस्ट करेंगे ताकि एक हैंडल का शेप ले सके। देन ब्लैक कलर का एक पतला सा पेपर काट के हम लोग हैंडल एंड तलवार के बीच में एक सेपरेटर के जैसे इसको लगा सकते हैं। इसको अभी हम ड्राई करने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट हम शील्ड के लिए सिल्वर पेपर को सर्कल शेप में कट करेंगे, उसको पेस्ट करेंगे उसके ऊपर। तो अभी हमारा तलवार और ढाल दोनों बन के रेडी हो गया। तो अभी चलिए हम मेकअप करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पहन लेंगे blouse, necklace and bangles. Starting से ही अगर पूरा साड़ी को पहना देंगे तो टॉडलर्स जो हैं वो इरिटेट हो जाते हैं। तो हम पहले ब्लाउज पहन के बाकी का मेकअप करेंगे एंड देन सबसे एंड में साड़ी पहनेंगे। नेक्स्ट हम बिंदी लगाएंगे, तो उसके लिए हम पहले एक मून शेप का करेंगे एंड एक वाइट कलर का डॉट देंगे। इयरिंग्स जैसे लगने के लिए मैंने कान में बिंदी लगाया है। एंड सबसे लास्ट में साड़ी को रैप करके पिनअप करेंगे और एक चुनरी के मदद से एक डॉल को पीछे बांध देंगे। Thanks for watching, please don't forget to subscribe. Jai Hind.